इन्फॉर्मेशन सब्द किस भासा से बना है तो इन्फॉर्मेशन सब्द जो है वो लैटिन भासा के इन्फॉर्मा से बना है इन्फॉर्मेशन सब्द और नेक्स्ट जो है सुचना प्रवा के सही क्रम क्या है देखे सुचना प्रवा का जो सही क्रम है वो है डी आई के डबल यानि D फोर होता है data, I फोर होता है information, K फोर होता है knowledge, W फोर होता है wisdom, यानि जो data होता है वो कच्चा है, raw material है, तो processed data मिलता है, information होता है, यानि सुचना मिलता है, और processed information होता है, तब आपको knowledge होता है, और knowledge से क्या आता है, बुद्धी का जान होता है, यानि wisdom होता है, यही इसका सुचना प्रवा का सही करम है Inflipnet बना था Inflipnet एक Library Network है इसका फूर प्रमता Information and Library Network इसको March 1990 में बनाय गया था UGCNE University Grant Commission द्वरा Inflipnet को बनाया गया था Inflipnet का जो Headquarter है वो गांधी नगर गुजरात में है ठीक है और Inflipnet के बहुत सरा प्रोग्रामे से सूध गंगा सूध गंगोत्री यह सब Inflipnet का प्रोग्राम है ठीक है और यह जो है University Library का एक Networking काम करता है तो Question पूछे किसे Inflipnet से बहुत सरा Question मन सकता है कि यह सारा Question दोस्टो Competition Exam में और Billis के Exam में आये हुआ है वह से उठाकर कर लाए गया है Question पूछे कि Inflipnet कि इस टाइप के Library के लिए Networking का काम करता है तो Academic Library के लिए काम करता है जितने वी University के Library यह उसके लिए Networking का यह काम करता है Inflipnet Next, POPC POPC का फूलप्रम क्या होता है POPC एक देख लिए एक Indexing है एक Indexing पद्दती है इसका फूलप्रम होता है Postulate Based Permuted Subject Indexing यह POPC का फूलप्रम होता है इसको गड़ेस भट्टाचार 1968 में इसका निर्मार कियाता POPC में इंडिया का है PRACES PRACES भी एक Indexing में एक Pre-Reserve Indexing है POPC भी एक Pre-Reserve Indexing है पूलप्रम का फूलप्रम का फूलप्रम होता है एक Post Indexing होता है और एक Pre-Reserve Indexing होता है तो POPC और PRACES यह दोनों आपका Pre-Reserve Indexing है और PRACES का फूलप्रम होता है Pre-Reserve Context Index System इसको Direct Exchange ने 1968 में PRACES को मनाया था Next CPM का फूलप्रम क्या होता है CPM का पुपरम होता है critical path method इसको भी आपको जो due point में कायम करने वाले था Walker and Kelly उन्होंने इसको 1950 में Walker and Kelly ने CPM का बनाया था और CPM का समन्न आपका management से है question पूछेगा CPM का समन्न किसे है तो management से है pot pot भी एक management technique है इसका full पूरम होता है project evolution review technique इसको US Navy ने बनाया था ठीक है management का समन्न भी इसी से product का समन्न भी management से ही है ZBBS ठीक है यानि ZBBS का full पूरम क्या होता है Zero Based Budgeting System यह library budget का type है ZBBS यानि Zero Based Budgeting System इसको 1970 में Peter Fire अमरिका का Peter Fire था हुआ ही बनाया था तो आपसे पूछे है कि father of ZBBS budget Peter Fire ZBBS budget का बनाता 1970 में full from क्या होता है Zero Based Budgeting System इस type के एक और question में सकता है कि नए वर्स में नए सीरा से नए budget बनानी की परिक्रिया को क्या कहते है तो Zero Based Budget System इंग्लिस में ZBBS चार question एक question में दूस्तों चीपा हुआ है ठीक है next budget का जो टेक्निक है PPBS का full from क्या होता है ये भी एक library budget टेक्निक है इसका full from होता है Planning, Programming, Budgeting System Planning, Programming, Budgeting System ठीक है ये आज के येट में सबस्यदा यूज होने वाला ये budget टेक्निक है ठीक है next जो है HDI और CAS का full from क्या होता है HDI जो है उसका full from होता है Selective Dismination Information यानि चैनित सुचना प्रभाव सेवा HDI का full from होता है HDI का total 8 चरण होता है ये भी question पुछता है कि HDI का total कितना चरण है तक 8 चरण है ठीक है पहला है इसमें पाठक का प्रफाइल बनना यूजर का प्रफाइल बनना इस टेव का उसमें 8 चरण है और CAS मतला है Current Awareness Service ये सब लाइबरेरी द्वारा प्रदान कीजेने वाली Services है HDI और CAS CAS के जोली हम लोग अपने पाठक को Current चीज़े Current चीज़ा Update करते हैं उनको देते हैं Next Automation सब्द की उत्पत्ती किस भासा से हुई है Automation सब्द जो है वो Greek भासा के Automate सब्द से हुई है ये काता है Bibliography Bibliography सब्द का जो उत्पत्ती भी है वो भी आपको Greek भासा से हुआ है Bibliion से इस बात को अब ध्यान दिजिएगा एक Lamination सब्द होता है Laminati Lamination तो Lamination सब्द की उत्पत्ती भी Latin भासा के Lemini से हुआ है ठीक है और Library सब्द को तो बताएए चुके हैं आपको Library सब्द की उत्पत्ती Latin भासा के Library से हुआ है और French भासा के Libra से और Greek भासा के Bibliotech से हुआ है तो next जो है Ontology Ontology जो है Library Automation से सम्बंद रखता है Ontology ठीक है यह अज कली नया latest question है UGC Network बन क्या है Ontology का सम्द की से है Library Automation से है और Automation सब्द का जो पहली बार परियोग किया था वो DS Harder ने किया था जो Library Automation है उसका सबसे पहला परियोग जो है वो DS Harder ने किया था Next है Encyclopedia of Library Science किस प्रकार का विस्सो कोस विस्सो कोस को इंग्लिस में Encyclopedia बोलते है तो Encyclopedia of Library Science जो है वो विसिस्ट क्यानि Special Encyclopedia है देखिए दोस्तों डो टाइप का Encyclopedia होता है एक होता है General Encyclopedia जिसको हम लोग समाने विस्सो कोस बोलते है दूसरा होता है Special Encyclopedia जिसको हम लोग विस्स्ट विस्सो कोस बोलते है तो Encyclopedia of Library Science ये किसी खास एक विसे विसे स सम्भन्दा इसलिए इसको Special विस्सो कोस बोलेंगे और जो General Encyclopedia जिसमें Encyclopedia of Britannica सबसी प्रणा Encyclopedia है और Encyclopedia बिटक के लगब तीन भाग होता है उसका Micropedia, Micropedia, Propedia और Index से चार भाग है उसका Micropedia, Micropedia, Propedia और Index ठीक है? तो ये है दोस्तो I think आपको विडियो पसंद आया होगा अगर आप मौलाना मजूलक इंबर सीटी से B.LIS यानि Bachelor of Library and Information Science या D.O.L. Diploma of Oriental Librarianship का कूर्स कर रहे है तो इसके लिए ये जो गाइड जो पुस्तकाले विज्ञान है प्रस्नुत्तर गाइड ये गाइड मौलाना मजूलक इंबर सीटी के प्रस्नुत्तर गाइड ये आप ले सकते हैं मौलाना मजूलक इंबर सीटी के या B.LIS का अगर आपको एसाइमेंट चाहिए बना बना है या प्रोजेक्ट चाहिए बना बना है या कोश्चन बैंक चाहिए टीवीज ये पेपर खा तो गाइड बैठें इन सभी मेन में मौल आपको